ड्रक्स और रेव पार्टी के बारे में मेरा स्टेंड कलियर है और आज पेपर में भी आया है अरेवल सियम ने मुझे सपूर्ड किया है उस बारे में और यह जो लेट नाइट म्लीजिक है और रेव पार्टी जो उसकी मदद से बज रहे है यह हमारी संस्कृति नहीं है, हमारी संस्कृति कुछ अलग है, लेकिन यह तोड मरोड के ऐसे दिखाना यह गलत बात है कुछ ही लोग है जो इस धंदे में हैं, और वो ऐसा टूरिजम का आधार लेकि जो कर रहे हैं और खुद के फायदे के लिए जो पाच-छे लोग कर रहे हैं, यह बहुत गलत बात है और आज सियम ने भी क्लियर किया है कि यह उचित नहीं है और आज से ऐसा अगर हो रहा है तो वो बंद होना चाहिए, मेरी भी सला है इन लोगों को, दुबारा इसा मत करो, हमारी जो युवा पीड़ी है जो बरबात हो रहे है उस मुद्दे को लेकर अगर हम देखे कि आज कोस्टल बैल्ट में अगर आप देखे तो युवा पीड़ी बरबात हो रही है और हम ये हमारी आखों से देख नहीं सकते इस वजे से मैंने इस्टेंड लिया है और ये हमारी सांस्कृति नहीं है हमारी सांस्कृति कुछ अलर है इस हिसाब से हम चल रही है Honorable Chief Minister has rightly said that he will not allow any rave parties late night. It's a very, it's a welcome decision because Goa is a family tourist destination. We have parties within the sound limits and within the four walls that is in soundproof area. It is allowed and whatever the Honorable Minister also has decided is good. One or two people are trying to disturb the whole environment which should not be and the Honorable Chief Minister is on record that he will not tolerate specially as far as drugs is concerned and prostitution. It is zero tolerance and I have been fighting for this for last five years.